हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज हमारा टॉपिक है मसल्स टिश्यू। मसल्स टिश्यू को हम लोग मस्कुलर टिश्यू भी कहते हैं। इससे पिछले क्लास में हमने इपिथेलियल टिश्यू और कनेक्टिव टिश्यू को देख लिया तो उसे आज हम क्या देखेंगे? मसल्स टिश्यू या मस्कुलर टिश्यू को देखेंगे या समझेंगे। मसल्स टिश्यू किससे बने होते हैं? थीन इलोंगेटेड सेल के बने होते हैं। हैं मसल्स टिश्यू होते हैं, वो किसके बने होते हैं? थीन इलोंगेटेड सेल के बने होते हैं, जो क्या कर सकता है? ये कॉन्ट्रैक्टाइल कर सकता है। ये कॉन्ट्रैक्टाइल सेल होता है जो फैल भी सकता है और सिकुड़ भी सकता है। और इस तरह के सेल के, इस स्पेशल सेल को हम लोग क्या कहते हैं? मसल्स फाइबर कहते हैं। क्या कहते हैं? मसल्स फाइबर कहते हैं। नेक्स्ट क्या है? These fibres are composed of numerous fine fibrils called myofibrils. अब ये जो ढेर सारे जो फाइबर्स है, मसल्स फाइबर्स, ये क्या होते हैं? बहुत सारे फाइन फाइब्रिल्स के बने होते हैं, फाइब्रिल्स के बने होते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? मायोफाइब्रिल्स कहते हैं। नेक्स्ट क्या है? Muscles tissue is able to contract and relax, providing movement with the body and of the body itself. Muscles tissue हमारे बॉडी के मूवमेंट में लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। वो किस तरह ये कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकता है और रिलैक्स कर सकता है, जिसके कारण क्या होता है, हमारे बॉडी में मूवमेंट होता है। और ये एक स्पेशल टाइप के प्रोटीन की वजह से होता है, जिसे क्या कहते हैं, कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन कहते हैं। और कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन किसका किसका बना होता है? एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन का बना होता है। तो नेक्स्ट क्या होता है? Muscles contraction required a blood supply for sufficient oxygen, nutrients and to remove waste product. तो मसल्स टिश्यू जो क्या करता है, बहुत ज़्यादा वर्क करता है, तो ये इसे क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। और एनर्जी क्या कहाँ से लेगा? ये ब्लड से लेगा। ब्लड से क्या लेता है? ये न्यूट्रिएंट्स लेता है और ऑक्सीजन लेता है, और वेस्ट प्रोडक्ट ये रिमूव भी कर देता है। ये क्या होता है? मसल्स टिश्यू वस्कुलर सेल का वस्कुलर टिश्यू होता है। वस्कुलर टिश्यू मतलब होता है जहाँ ब्लड का सप्लाई होता रहता है। ये देखिए, ये क्या है? ये मसल्स टिश्यू का स्ट्रक्चर है, जिसमें ये क्या होता है, ब्लड सप्लाई होते रहता है। और ये एक देखिए कितने सारे सेल का मिल करके ये क्या बना है, सेल लोगों के बंडल से क्या बना है, मसल्स बना है। और इस बंडल में भी क्या होता है, बहुत सारे छोटे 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 सेल दिख रहे हैं हमें। ये जो एक सेल दिख रहा है वो क्या है, ये क्या है, मसल्स फाइबर है। और इसके अंदर भी जब हम इसे देखेंगे तो ये क्या होते हैं, बहुत सारे छोटे छोटे मायोफाइब्रिल्स के बने होते हैं। और ये देखिए, ये इसमें मायोसिन और एक्टिन प्रोटीन प्रेजेंट होता है, जिसके कारण ये किससे क्या करता है, ये कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर सकता है।
ये मसल्स जो है हमारे बॉडी का 40 परसेंट वेट हमारा रखता है। अब बा, बाकी जो 60 परसेंट है वो क्या होता है? 60 परसेंट जो है वो क्या होता है? बोन होते हैं। तो 40 परसेंट क्या कवर करता है? ये मसल्स कवर करता है और 60 परसेंट क्या होते हैं? बोन, ब्लड, ये सब कवर करते हैं। तो नेक्स्ट क्या होता है? इसके, इस मसल्स के स्ट्रक्चर, फंक्शन एंड लोकेशन के बेस पर मसल्स को थ्री टाइप में डिवाइड किया गया है। Three type of muscles tissue. पहला क्या है? स्केलेटल मसल्स, इसे क्या कहते हैं? स्ट्राइटेड मसल्स भी कहते हैं। दूसरा क्या है? स्मूथ मसल, इसे नॉन स्ट्राइटेड मसल कहते हैं। और तीसरा क्या है? कार्डियक मसल्स। तो इसे एक एक करके देख लेते हैं हम लोग। पहला क्या है? स्केलेटल मसल या इसे स्ट्राइटेड मसल्स भी कहते हैं। The skeletal muscles because it form those muscles that move bones या स्केलेटन। स्केलेटल मसल्स हमारे बोन के चारों ओर प्रेजेंट होता है एंड हमारे बॉडी के मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो हमारे बोन के मूवमेंट के लिए स्केलेटल मसल्स रिस्पॉन्सिबल होता है, जिसके कारण इसका नाम क्या पड़ गया? स्केलेटन मसल्स पड़ गया। स्केलेटल मसल्स को जब माइक्रोस्कोप के अंदर हम देखते हैं तो मसल्स में बहुत सारी स्ट्राइप्स दिखाई देती है, जिसके कारण इसे क्या कहते हैं? स्ट्राइटेड मसल्स भी कहते हैं हमें। तो ये कैसा होता है? ये वॉलेंट्री होता है। वॉलेंट्री का मीनिंग क्या हो गया कि हम अपने इच्छा के हिसाब से इसे चला सकते हैं। यह बोन अटैच टू बोन, ये क्या होता है? बोन से अटैच होता है। नेक्स्ट क्या है? It is multi nucleated peripheral place. तो ये क्या होता है? स्केलेटल मसल्स मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है। ये एक सेल है, ये क्या है? एक सेल है जिसमें क्या होता है? बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं। ये मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है। क्या है? लंबे फाइबर सेल का बना होता है, जिसमें एक के बाद एक क्या होता है? एक डार्क लाइनिंग है और क्या है दूसरा लाइट लाइनिंग दिखाई दे रहा है। It is fast contraction and relaxation. ये क्या कर सकता है? बहुत जल्दी फास्ट फास्ट क्या करता है? कॉन्ट्रैक्ट करता है और रिलैक्स भी होता है। जैसे हम अपना हाथ, ये इसमें क्या प्रेजेंट होता है? हमारे हाथ में क्या प्रेजेंट होता है? ये स्केलेटल मसल प्रेजेंट होता है। जब हम लोग अपनी मर्जी से जब कुछ चाहते हैं कि हाँ हमको अपना हाथ उठाना है, तो ये क्या होता है? बहुत ही तुरंत ही उठा देते हैं और तुरंत ही इसे नीचे भी कर सकते हैं। तो ये बहुत जल्दी जब हम लोग फास्ट कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, ये जल्दी थक जाता है। ये क्या होता है? जल्दी थक जाता है और इसे आराम चाहिए होता है इस मसल्स को। स्केलेटल मसल्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं? ये लिम्स में प्रेजेंट होते हैं। ये लिम्स क्या होता है? तो लिम्स मतलब हमारा अपर लिम्ब क्या हो गया, हाथ और हाथ के मसल्स हो गए, और लोअर लिम्ब क्या हो गया, हमारे दोनों पैर के हो गए। तो ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं? हमारे लिम्स में प्रेजेंट होते हैं। ये फेस के, हमारे फेस में जो मसल्स प्रेजेंट होता है उसमें प्रेजेंट होते हैं।
स्केलेटल मसल्स नेक में प्रेजेंट होते हैं, टंग में हमारे जो टंग है उसमें कौन से मसल्स प्रेजेंट होते हैं? ये स्केलेटल मसल्स प्रेजेंट होते हैं। फेरिंग्स में, डायफ्राम में, ये सब में हमारे स्केलेटल मसल्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है नॉन स्ट्राइटेड मसल्स, या इसे क्या कहते हैं? स्मूथ मसल्स कहते हैं, जिसमें स्ट्राइटेड नहीं पाए जाते हैं, इसमें धारियाँ नहीं पाई जाते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? स्मूथ मसल्स कहते हैं। It is uninucleated non striation, इसमें एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होता होगा और ये क्या होता है, इसमें जो लाइनिंग है डार्क एंड लाइट लाइनिंग वो प्रेजेंट नहीं होता है। It is found in wall of all visceral organ, ये हमारे विजरल ऑर्गन में के वॉल्स में प्रेजेंट होते हैं। इनवॉलेंट्री होते हैं, यानी इसे हम अपनी मर्जी से चला नहीं सकते। नॉट अटैच टू बोन, ये बोन से अटैच नहीं होते हैं। ये स्टमक में प्रेजेंट होते हैं, इस तरह के सेल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं, यूरिनरी ब्लैडर में प्रेजेंट होते हैं। और इसे बोन से अटैच नहीं होने की वजह से इसे हम अपनी मर्जी से मूव नहीं करा सकते हैं। तो ये क्या होते हैं, इनवॉलेंट्री टाइप के होते हैं। इट इज़ इलोंगेटेड, ये भी क्या होते हैं, इलोंगेटेड होते हैं। स्पिंडल शेप्ड, ये जो स्मूथ मसल्स हैं वो क्या होते हैं, स्पेशल टाइप के सेल के बने होते हैं, जिसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, स्पिंडल शेप होता है। इसका दोनों किनारा क्या होता है, चपटा होता है और बीच में क्या होता है, क्या होता है, एक न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है। तो इसके जो वॉल है, ये जो वॉल है जो जिसे हम लोग क्या कहते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। तो इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन को यहाँ पर क्या कहते हैं, सार्कोलेमा कहते हैं। और इसके अंदर जो लिक्विड फ्लूइड प्रेजेंट होता है उसे क्या कहते हैं, सार्कोप्लाज्म। नॉर्मली हम लोग सेल में क्या होता है, साइटोप्लाज्म होता है, बट यहाँ पर क्या होता है, सार्कोप्लाज्म प्रेजेंट होता है। ये इनर्वेटेड होता है बाय ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम। ये किससे जुड़ा होता है, ये नर्वस सिस्टम से जुड़ा होता है, क्योंकि हमारा जो स्मूथ मसल्स है इसे हम कंट्रोल नहीं कर सकते, तो इसे कौन कंट्रोल करता है, ये हमारे नर्वस सिस्टम इसे कंट्रोल करता है। नेक्स्ट क्या है, स्लो कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। तो ये क्या करता है, ये स्लो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करता है। इस कॉन्ट्रैक्शन होता है, ये लाइफ टाइम चलते रहता है, ये नहीं थकता है। और इसे कौन कंट्रोल करता है, ये हमारा नर्व सेल कंट्रोल करता है। ओके, अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे कार्डियक मस्कुलर टिश्यू। जैसे नाम से ही पता चल रहा है कार्डियक मस्कुलर टिश्यू यानी कहाँ प्रेजेंट होगा, हार्ट में प्रेजेंट, हार्ट के वॉल में प्रेजेंट होता है। तो ये कैसा फंक्शन करता है, ये हमारे स्ट्राइटेड मसल्स और नॉन स्ट्राइटेड मसल्स यानी स्मूथ मसल और स्केलेटल मसल दोनों तरह के इसमें प्रॉपर्टीज दिखाई देती है। ये कैसा मसल्स होता है, इनवॉलेंट्री, इसे हम लोग कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो इसे कौन कंट्रोल करता है, ये हमारा नर्व सेल इसे कंट्रोल करता है। और ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, ये हार्ट में प्रेजेंट होती है। इस मसल्स में क्या होते हैं, बहुत सारे ब्रांचेस से का नेटवर्क होता है। इस बहुत देखिए ये इसका कार्डियक मसल का स्ट्रक्चर है, स्केलेटल मसल्स के जैसा दिख रहा है।
बट इसमें क्या होते हैं, ब्रांचेस होते हैं। ये स्केलेटल मसल्स से अलग इसलिए होता है क्योंकि वो स्केलेटल मसल्स अनब्रांच्ड था और क्या था, मल्टी न्यूक्लियस प्रेजेंट थे उसमें। बट इसमें क्या होते हैं, इसमें मल्टी न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होते, इसमें सिंगल न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं। और ये कैसा होता है, ये ब्रांच्ड होता है। इसमें कार्डियक मसल्स कैसा होता है, स्ट्राइटेड मसल्स के जैसा ये क्या होता है, इसमें स्ट्राइप पाए जाते हैं, डार्क एंड लाइट लाइनिंग पाए जाते हैं। ये इनवॉलेंट्री होता है, इसका मतलब क्या हो गया, ये हमें अपने मर्जी से नहीं चला सकते, तो ये क्या हो गया, स्मूथ मसल का प्रॉपर्टी शो कर रहा है। और नेक्स्ट क्या, contraction and relaxation of heart. तो ये क्या करता है, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्स करता है हमारे हार्ट को। तो ये एक प्रोटीन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जिसे क्या कहते हैं, एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन कहते हैं, जो हार्ट के या हमारे मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और ये बिना थके, नो फटिगनेस, ये क्या करते रहते हैं, लाइफ टाइम चलते रहते हैं। नॉन स्केलेटल मसल्स, ये कैसा होता है, नॉन स्केलेटल मसल्स होता है। ये इसमें क्या होते हैं, ये बोन से जुड़ा हुआ नहीं होता है। मसल्स टिश्यू क्या कहाँ कहाँ प्रेजेंट होंगे, एक तो बोन से हमारे जुड़ा होगा, एक क्या होगा, हमारे बोन से जुड़ा हुआ नहीं होगा। जो बोन से जुड़ा होगा उसे हम अपनी मर्जी से काम करा सकते हैं, और जो बोन से नहीं जुड़ा होगा वो कौन काम कराएगा, हमारा नर्वस सिस्टम काम कराएगा। बोन से जुड़ा रहता है उसको स्केलेटल मसल कहेंगे, और जो बोन से नहीं जुड़ा होता है उसे क्या कहते हैं, स्मूथ मसल्स और कार्डियक मसल। तो ये दोनों क्या होते हैं, ये स्लोली वर्क करते हैं, ये स्लो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्स करते हैं। ये कैसे करते हैं, ये फास्ट कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते हैं। ये लाइफ टाइम चलता रहता है, और ये क्या होता है, थोड़ा देर में ये थक जाते हैं। तो हम लोगों ने मसल्स को भी देख लिया, ये इसके स्ट्रक्चर को भी देख लिया, बहुत ही सिंपल है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.